पिछले अपडेट्स में आप लोग चार्ली और संजू का पूछते रहे हैं, तो इन लोगों को हमने बाहर छोड़ा हुआ है। इस समय इस ज़मीन पे हम गाय के लिए घास उगाते हैं। सारा घास अब ख़त्म है, अगले मौसम की तैयारी शुरू हो गई है। तो एक बार ये लोग घास ख़त्म कर देंगे तो फिर हम ट्रैक्टर चला के यहाँ पे जौई और बरसीम उगाएंगे, क्योंकि गाय के लिए हमें हरा चारा चाहिए रहता है। और मीमी को और बेटी जी को हम यहाँ नहीं बांध सकते, क्योंकि जो भी जानवर ऐसा है जिसे लोगों के खाने का खतरा है तो वो चोरी हो सकते हैं। इस समय मैं आपको लार्ज एनिमल एरिया में लेके चलता हूँ। हमारे पास कुछ अच्छे अपडेट्स हैं। डीजल एक तो रिकवर हो गया है, डीजल यहाँ पे नहीं बंदा, डीजल पीछे है, तो उसको उसके बारे में मिलवाता हूँ। और सोनू जो है वो हील होके रिलीज़ हो गया है। हमने उसकी एक फ़ोटो अपने टेलीग्राम पे भी शेयर करी थी। टेलीग्राम पे हम peepal farm के नाम से हैं, और जो हमारा Facebook पे ग्रुप है फ्रेंड्स ऑफ peepal farm, वहाँ पे भी। आ, अंदर जाने से पहले ये कौन है? रोली पोली। रोली पोली का a day in the life of Roly Poly करके एक बड़ा अच्छा वीडियो वेनू ने कल ही एडिट किया है, और हम मंगलवार को अपने Facebook पे, Instagram पे, यूट्यूब पे पब्लिश करेंगे। Hey Joe, can you help me with the gates? सबसे पहले मैं आपको चैम्प से मिलवाता हूँ। चैम्प की जो सर्जरी है इस वीक के लिए स्केड्यूल्ड है, चैम्प की भी और भोपू की भी, क्योंकि इसका इन्फेक्शन तो बिल्कुल ख़त्म हो गया है, पर इसका जो ये जो पूरा जो स्तन हटाया जाएगा वो वहाँ पे होगा पालमपुर में। चैम्प के साथ जो एक जो चिंताजनक बात है, पिछले कुछ दिनों में इसका वज़न जो है थोड़ा कम हो गया। मतलब हमने तोला तो नहीं है, पर जिस जितना इसको देख के लग रहा है अचानक इसने वेट ड्रॉप किया है। अब ये सीज़न चेंज की वजह से भी हो सकता है, या doctor Ankit, do you have any idea कि इसका वेट अचानक कम?
जब यहाँ यहाँ पे आया तो खाना ही एकदम से तेज़ खा रहा था उस वक्त, लेकिन आज से इसने खाना कम कर दिया खाना। और इसको हमने जो है प्रोटीन डाइट पे फिर से डालना स्टार्ट किया है, चना वगैरह इसको जो है फिर से देना, पल्स पल्सेस और चना इसको देना स्टार्ट कर दिया।
ओके, तो जैसे गाय के लिए हिमालय पतीसा आता है, इन लोगों के लिए घोड़ फक्की नहीं आती?
नहीं नहीं सर, ऐसा कोई वैसा है नहीं, तो चना वगैरह के साथ ही प्रोटीन डाइट से करना पड़ता है।
अच्छा अच्छा, मैं I was under the impression है घोड़ फक्की करके एक चीज़ आती है आयुर्वेदिक।
यहाँ पे सर मुश्किल है मिलना।
अच्छा ओके ठीक है, मैं आपको पहले डॉग से सबसे मिलवा देता हूँ, फिर हम बाकी गाय से मिलते हैं। हे, Rinki का ई कॉलर उतर गया है।
Collar free.
आ, रिंकी बस मेरे ख्याल से इस हफ्ते या अगले हफ्ते शिमला चली जाएगी। आ, रिंकी और बेगल इकट्ठे जा रहे हैं।
Her name's Neo now.
ओ, और रिंकी का जो नए अडॉप्टर ने नाम रखा है नियो। तरबूज के साथ कुछ सैड हुआ थोड़ा, ये जो है अडॉप्ट हुआ, पर अगले ही दिन फिर ये वापस आ गया। उनके घर में शायद थोड़ा डिसएग्रीमेंट था, तो आ, इसके लिए हम अभी भी हम ढूंढ रहे हैं कि इसको कोई अगर अडॉप्ट करना चाहे।
बाकी तो इन कैनल्स में इस समय भी कोई नहीं है। ओके, मैं आपको सारी गाय से मिलवा देता हूँ। Hey, I don't know him, do I know him? हाँ, ओ
No, he's getting stronger.
Albert Pinto मैंने आपको बताया था कि दोबारा आ गया है। जब पिछली बार ये आया था तो इतना कमज़ोर नहीं था। एल्बर्ट पिंटो की कहानी ये है कि इसके गले से पैर तक किसी ने रस्सी बांधी थी। ये कॉमन प्रैक्टिस है भाई, ये बैल जो है ज़्यादा गुस्सैल है, खेत में ज़्यादा नुकसान करते हैं तो लोग ऐसा करते हैं। तो ये चढ़ी से है, किसी ने बांध दिया, बहुत महीनों बाद हमें मिला था, किसी ने पकड़ लिया था और ये इसको हील करके हमने पूरी तरह रिलीज़ कर दिया। फिर किसी ने इसके गले से पैर तक रस्सी बांध दी, रस्सी अगेन इसकी हड्डी तक पहुंच गई। अब काफ़ी महीने लगेंगे इसको ठीक होने में। अब मन तो मेरा यही है कि हम इसको अडॉप्ट कर ले, पर हम कितनों को अडॉप्ट करेंगे, ऑलरेडी हमारे पास इतने बछड़े हो रखे हैं। बाय the way मैं आपको बेटी जी से भी मिलवा दूं, फिर लोग कहते हैं कि ओ बेटी जी and dark chocolate are having a movement here.
Amul is healed too. That's new this morning.
कहाँ पे है अमूल? अमूल आपको याद होगा डार्क चॉकलेट की माँ है, काफ़ी टाइम तक तो मैं डर के मारे इसका नाम नहीं ले रहा था। खैर बाय the way मैं सोच रहा हूँ अगली गाय का नाम हम हर्शीज़ रखें। हर्शीज़ ने अपना सोए मिल्क लॉन्च किया है, तो मुझे नहीं पता था कि हमारी देसी कंपनियों को बात सुनने में क्या दिक्कत थी। मैं भी तो यही कह रहा था कि अमूल को भी सोए मिल्क और प्लांट बेस्ड मिल्क ऐसी चीज़ें लॉन्च करनी चाहिए। खैर अब अमूल ठीक हो गई, यानी कि अमूल और डार्क चॉकलेट रिलीज़ हो जाएंगे। जो इसका क्या नाम है
Nitin near Nit, one of them. <laughs> This is Colgate.
नहीं पता। Colgate.
Vipin. Vipin.
Vipin से तो मैं मिला ही नहीं सर। विपिन की क्या इंजरी है आप बताएंगे? विपिन कब आया है और क्या इंजरी है इसकी? बाय the way ये डॉक्टर हिमांशु है, डॉक्टर हिमांशु ने हमें रिसेंटली ज्वाइन किया है।
विपिन तीन चार दिन पहले आया है अभी। इसके लेफ्ट हैंड के इनर थाई पे इंजरी है और एक नीचे फुट पे इंजरी है।
कहाँ से है ये?
ये चरी से चरी से आया।
ये भी चढ़ी से ही है। और इसकी इंजरी एक्सीडेंट की है, किसी ने मारा है?
अम, नहीं कह सकते।
नहीं, कह नहीं सकते। ओके, मैं विपिन से मिला नहीं। और कोलगेट की तबीयत बीच में ख़राब हो गई थी, आ, थोड़ा ये वीक हो गया था, इसको उठने में दिक्कत हो रही थी, पर अब ये बेहतर है। और हमारे फेवरेट हनुमान जी जो यहाँ पे हमारे लगभग लगभग परमानेंट गेस्ट ही बन के रह गए हैं, पर अब इसकी स्वेलिंग तो काफ़ी कम हो गई है।
हाँ जी।
ओह मिमी यहाँ क्यों छुपी हुई है? ओह इसकी तो स्वेलिंग काफ़ी कम हो गई है। अब इसका फ्लूइड बिल्डअप हो रहा है डॉक्टर अंकित,
नहीं, ज़्यादा नहीं हो रहा, अब तो कम हो रहा है, बहुत कम हो रहा है।
तो आपके एस्टिमेट में कब तक रिलीज हो जाएगा?
बस सर, अब मैं चाह रहा हूँ कि नेक्स्ट वीक जो है इसको इंसाइज करके जो थोड़ा बहुत बचा है उसके अंदर सफाई करके फिर इसको बैंडेज कर दूँ, क्योंकि आप आजकल मैगेट वाला लग नहीं रहा मुझे अब, तो अब हम इंसाइज करके जाएंगे।
ओके, तो बेसिकली ये है कि इंसिजन करके इसको ड्रेन इसलिए नहीं किया गया क्योंकि पहले मक्खियों वाला सीजन था।
हमने ट्राई किया था सर पहले, उसके बाद फिर से जो है इसको इन्फेक्शन हो गया था।
ओके, तो हमने इंसिजन,
इतने बूढ़े वाले में फिर से एंटीबायोटिक स्टार्ट करना इट्स अ डिफिकल्ट टास्क, इसलिए हमने फिर से इसको वैसे बैंडेज करना स्टार्ट कर दिया।
तो बेसिकली इसका इंसिजन पहले हुआ था बट सीजन की वजह से इन्फेक्शन हो गया और एंटीबायोटिक्स का जो बारी बारी प्रयोग है बूढ़े बैलों पे, मेरे ख्याल से किसी भी बूढ़े जीव पे रिकमेंडेड नहीं है। शाइनी, ये कौन है?
ये मस्तराम है।
Is he doing better?
Yeah, he can't walk, so I just pick him up and
इसकी अभी आ, ये केज रेस्ट पे और ये अडॉप्टेड है अभी नहीं?
cage rest पे है। नहीं, not yet.
तो अगर आप कांगड़ा में हैं, आप मस्तराम को अडॉप्ट करना चाहते हैं, प्लीज़ हमें ईमेल करिएगा नमस्ते at peepal farm dot O R G पे। ओके, अब हम डॉग एरिया में चलते हैं। बाय द वे, देवदास का अपडेट ये है कि इसका प्लास्टर कल खुल गया है और अब इसकी बस फिजियोथेरेपी चलेगी। एक सेकेंड, और मेरे ख्याल से what I can see कि इसको स्टरलाइजेशन की भी ज़रूरत है। और आप देवदास की फिजियोथेरेपी कब तक चलेगी जो? How long will the physiotherapy be?
Um, well, until he's bearing weight on the leg, but it should take probably less than a month, but around a month.
तो लगभग लगभग एक महीना लग जाएगा इसकी फिजियोथेरेपी में और फिर ये रिलीज होगा। अब पता है दुख की बात ये लगती है कि जब इनको इतना इतना टाइम यहाँ पे रहते हैं ना, तो एक अटैचमेंट सी हो जाती है। तो हम नहीं चाहते कि ये सड़क पे जाएं, अडॉप्ट हो जाएं तो बेस्ट है। By the way, where are the spay cases? हम आजकल स्टरलाइजेशन पे भी हमारा काफ़ी जोर है।
Yeah. There's one. We had to put her here because we're repairing the kennel thanks to the last
ये वैसे तो ये हमारे रिकवरी कैनल्स हैं, पर ये जो है स्टरलाइजेशन केस भी यहाँ पे है क्योंकि जो लास्ट स्टरलाइजेशन केस थी उसने हमारी कैनल खा ली। जी हाँ, literally. Did we take pictures?
Yeah.
<laughs> हम आपको कैनल का भी बिफोर आफ्टर दिखाएंगे। <laughs> तो खैर, स्पेस जो है ना, बेसिकली स्टरलाइजेशन जो है प्रीएम्प्टिव रेस्क्यूज हैं, क्योंकि जब इनके पपीज होते हैं तो वो तो हंड्रेड परसेंट मरते ही मरते हैं। तो जब भी आप स्टरलाइजेशन कर देते हैं आप बड़े सारे रेस्क्यूज को प्रिवेंट करते हैं। ठीक है, इसके बाद आ, हम डॉग एरिया में चलते हैं। मैं आपको आ, देखते हैं कि गुब्बारा वहाँ पे है। सर, गुब्बारा आपके एरिया में है? ओके, तो मैं आपको गुब्बारा से भी मिलवाता हूँ और बाकी सारे डॉग केसेस से भी मिलवाता हूँ। यहाँ पे पर्वत भी है। पर्वत जो है, अगेन पर्वत की रिकवरी काफ़ी अच्छी चल रही है।
Also Billo, where is Billo?
Bella's inside the clinic right now.
Oh no, तो बिल्लो के लिए हमें वापस क्लिनिक में जाना पड़ेगा। Okay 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 okay. गुब्बारा को कोन इसलिए पहना हुआ है कि गुब्बारा की स्टरलाइजेशन कर दी गई है। मेल्स की स्टरलाइजेशन इसलिए की जाती है कि ये लोग फीमेल्स के चक्कर में लड़े ना। चितकबरा की भी पिनिंग हो रखी है, चितकबरा की भी पिनिंग है, और अब मेरे ख्याल से इसको भी महीना एक लगेगा ठीक होने में।
Yeah, clinic's done.
Okay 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 okay. By the way, Dolly परेशान तो हो रही है, शायद इसको ये नहीं पता कि इसकी बॉम्बे में अडॉप्शन हो गई है और इसको और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। टिमसी के लिए हम अभी भी घर ढूंढ रहे हैं, तो अगेन आप अगर कांगड़ा में हैं और आप एक लो मेंटेनेंस डॉग अडॉप्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें नमस्ते at peepal farm dot O R G पे ईमेल करिएगा। बिल्लो से मैं आपको मिलवाता हूँ। बिल्लो के साथ क्या हुआ था, बिल्लो तो आपको पता है हमारी रेजिडेंट कैट है, बट उसके बाद प्रॉब्लम ये हुई कि क्योंकि वो आउटडोर कैट है, वो तीन दिन के लिए गायब हो गई। जब वो आई तो उसकी आंख में बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई थी, उसकी एक आंख सूजी, सूजी से भी ज़्यादा ही थी, वो आंख लगभग लगभग बाहर ही थी। तो पालमपुर में इसकी सर्जरी हो गई है और वो आंख रिमूव करनी पड़ी। अब प्रॉब्लम ये है कि बिल्लो जो है, she can not be an outdoor cat any more, उसको अडॉप्ट करना पड़ेगा किसी को और तो ही वो रह सकती है, because एक आंख के साथ जो उसका विजन है वो इम्पेयर्ड है एंड वो बाहर अब सर्वाइव नहीं कर पाएगी। Hey Billo,
Meow. Hi, meow.
I don't know, Billo को यहाँ से जाता देख के मुझे, मतलब मुझे कोई भी जानवर जाता है दुख होता है, पर क्योंकि ये इतने टाइम यहाँ रही है एंड इसकी एक अलग ही पर्सनैलिटी है, तो it will even be harder. खैर कुछ अपडेट्स ये भी हैं। शाइनी ने हमें, अ, एक तारीख से परमानेंट, अ, ज्वाइन कर लिया है। पहले ये वर्क एक्सचेंज कर रही थी हमारे साथ, अब शाइनी जो है एनिमल एनरिचमेंट के साथ साथ शाम को बच्चों की क्लासेस भी ले रही हैं। गांव में हमें बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी, क्योंकि एक्चुअली क्या है, हमें यहाँ पे लोग अंग्रेज़ अंग्रेज़ कहते हैं। खैर शायद वो इसलिए कहते हैं क्योंकि मैं अमेरिका रहा हूँ बहुत, हमारे यहाँ अंग्रेज़ आते जाते हैं वॉलंटियर्स, तो बहुत रिक्वेस्ट थी कि भाई गांव के बच्चों को इंग्लिश सिखाई जाए। तो अब ये जो बीड़ा है ये शाइनी ने उठाया है। खैर ये ऐसी चीज़ें होती हैं तो इससे हम गांव में और इंटीग्रेट होते हैं। एक तो खैर रोज़गार तो जनरेट हो ही रहा है इस समय। तो जहाँ तक मुझे याद है इन लोगों ने दिवाली क्योंकि आ रही है तो गोबर के दिए भी बनाने शुरू कर दिए हैं। पिछली बार इन्होंने क्या किया था कि गोबर में थोड़ा आटा भी मिलाते थे और फिर जब ये दिए सूख रहे होते थे तो हमारे कुत्ते दिए खा ही जाते थे।
अच्छा, लास्ट टाइम मैंने आपको अपडेट में ये भी बताया था कि जो काफ्स हैं उनको हम अलग एरिया में मूव कर रहे हैं, तो वो मूव हो गए हैं, मटको और उनकी दोस्ती भी हो गई है। अब प्रॉब्लम यह है कि ये जो सारे काफ्स हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि इनका करेंगे क्या जब ये हील हो जाएंगे, क्योंकि अब देखिए चेस्ट जो है पूरी तरह से हील्ड है। मैं अंदर चलता हूँ। Is the boss man out?
I know, I'm like scared.
यहाँ पे आते हुए ना हमें यही डर लगता है कि वो मटको, ओ, वो, वो, कि मटको कहाँ पे है। खैर, अगर आप इन सबसे पहले नहीं मिले हुए, मैं आपको मिलवा देता हूँ। ये जिसके नाक पे काला मस्सा है, इसका नाम मोरिंगा है। हे टोफू, टोफू मेरी फेवरेट है। ये काले वालों के नाम में भी बड़ा कंफ्यूजन होता है, जब तक ये खड़े ना हो नहीं पता लगता। ये लट्टू है जो सिद्धबाड़ी से है, जिसका सींग टूटा हुआ था। मुन्ना हाल ही में आया है, मुन्ना भी सिद्धबाड़ी से है। मुन्ना की माँ को किसी ने किडनैप कर लिया। ये जो छोटे वाला है ये दीपक है, और ये चेस जो है, चेस हील हो गया है, अब इसको रिलीज करने का टाइम है। तो अभी हमने यही कहा है कि ओके, इसको रिलीज नहीं करते, हम एक काउ सैंक्चुरी गांव में ही बना रहे हैं। आ, डिपेंड करेगा एक महीने बाद हमारे पास कितना लैंड हम एक्वायर कर पाते हैं, फिर उसके बाद हो सकता है कि यही हमारी काउ सैंक्चुरी का फर्स्ट रेजिडेंट बने। मैं इसका नाम हर बारी भूल जाता हूँ। Who, who is this? This is not Colgate. Colgate तो वहां था, सॉरी मैं इसका नाम भूल रहा हूँ। मैं आपको बताया था, हाँ, आ Devyani, this is Devyani.
Devyani.
खैर,
Did you tell about Moringa? Bearing
ओ मोरिंगा की जो अच्छी खबर है, thanks जो, मोरिंगा की जो अच्छी खबर है, मोरिंगा अब अपने पैर पे पूरा वेट ले रही है। पहले यह था कि इन्फेक्शन क्लियर होगा और फिर सर्जरी होगी, अब यही लग रहा है कि जैसे इन्फेक्शन क्लियर होगा, जो इसकी बोन अपने आप हील हो रही है उस दौरान ही वो ठीक हील हो रही है, ये वजन ले पा रही है। बस यही है कि ये जब बछड़े जब सारे हील हो जाएंगे और इनको छोड़ने का टाइम आएगा तब हम क्या करेंगे। एनीवे, मैं आपको फार्म में भी दिखाता हूँ फार्म में हम क्या कर रहे हैं। फार्म में इस समय हम मल्चिंग कर रहे हैं, तो हमारी जो मल्चिंग है काफ़ी सारी जो है गत्ते से मल्च हो रही है, तो गत्ते में हम छेद कर करके फिर इसमें बीज लगा रहे हैं। इस समय हम लगा रहे हैं गाजर, मूली, ब्रोकली और बकचॉय वगैरह तो हम बीज से नहीं करते, उसके तो हम ऊरी लगाते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ऊरी लगाते हैं एज इन हम सीड्स को जर्मिनेट कर देते हैं पहले और फिर एक एक पौधा ट्रांसफर करते हैं। ये जो है सारा ये बकचॉय लगा हुआ है, आगे ब्रोकली लगी हुई है। ब्रोकली, बकचॉय, मस्टर्ड, गोभी, ये सब कुछ सब ये सब, अ, मस्टर्ड फैमिली के ही हैं। नमस्ते आंटी।
The jolly came up too.
ओ या we should. और बैंगन तो हमारे अभी भी चले हुए हैं। बैंगन टमाटर तो 12 महीने का मामला है। ये जो सब मक्की हमने छोड़ रखी है ये बीज के लिए छोड़ रखी है, क्योंकि हम जो अपने बीज हैं खुद बचाते हैं। मुझे नहीं लगता कि बीज जब तक आपके अपने ना हो तब तक आपके पास स्वाधीनता हो सकती है।
Are you trapped?
ओके, ये जो हमारे बेड्स हैं ना, इसमें हम पहले ही घास शुरू कर लेते हैं एज अ बफर, क्योंकि जो हमारी बाहर की ज़मीन है उसमें तो हमें हर किसी के साथ चलना पड़ता है। इस समय तो वहाँ घास लग नहीं सकती, तो हमने यहाँ जॉय अगेन ओट्स, हमारे अपने बचाए हुए बीज हैं, उससे हमने ये लगा दिए ताकि जब तक बाहर घास नहीं लगती, नहीं शुरू होती, तब तक हम अपनी गाय को इससे फीड कर सकें। बाय the way, ये जो सारे बड़े-बड़े पौधे हैं ना, ये हल्दी है। तो जिस भी ज़मीन पे कुछ नहीं उग सकता, वहाँ टू मच वाटर है या टू लिटिल वाटर है या धूप नहीं आती या धूप ज़्यादा आती है, हम वहाँ हल्दी लगा देते हैं। हल्दी बड़ा ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, एक बार लगा दिया और उसके बाद आपने एक साल बाद या तीन साल बाद निकालना है और आप उसको धो के डिहाइड्रेट करके पाउडर बना के बेच सकते हैं। खैर, हम अपने अपडेट के आखिरी चरण में हैं और मैं आपको अब जो पीछे, वैसे तो हमारे यहाँ पे सिर्फ रेजिडेंट एनिमल्स ही रहते हैं, इस समय बड़े सारे केसेस भी हैं, उनसे भी एक बारी मिलवा देता हूँ। बाय the way, वो जो पीछे खड़ा है वो नैनो है, क्योंकि मैं ये बारी बारी भी इसलिए बताता हूँ क्योंकि काफ़ी नए लोग भी हम साथ, हमारे साथ जुड़ते हैं। ये किंग है, वो रविंदर है, रविंदर बैल नहीं है। ये बेबी है, बेबी भी बैल नहीं है, बेबी गाय है। और ये जो है वूली है।
ये क्या है?
What do you mean, ये क्या है? ओ, ये भी हमारा जो एक पैच है, यहाँ पे भी हमने जॉई उगा दी है। अगेन, हरा चारा जो है उसकी बड़ी समस्या रहती है हिमाचल में, पंजाब की तरह नहीं है कि आप खरीद सकते हैं। ओके जी, अब मैं आपको पहलवान से मिलवाता हूँ। पहलवान की इंजरी तो बिल्कुल ठीक हो रही थी, पर डॉक्टर अंकित ने बताया कि हो सकता है इसकी टेंडन में चोट लगी हो। कहाँ पहलवान है, कहाँ?
Not, yeah, that's Pehelwan standing. This is Diesel.
या या there is पहलवान। ओके, ए, ए, मुझे मारने वारने की जरूरत नहीं है। ओके, ये देखिए, ये पैर इसने उठा रखा है ना, इसकी चोट तो अच्छे से हील हो रही है, पर जब इसको किसी ने दरात मारा तो शायद इसका अंदर तक टेंडन कट गया है और वो रिकवर होगा नहीं होगा ये नहीं कह सकते। तो जब इसकी चोट ठीक हो भी जाती है, इसको हम रिलीज़ नहीं कर सकते। तो हम गौशाला कभी नहीं खोलना चाहते थे, हम सिर्फ क्लिनिक थे, पर हमें ज़बरदस्ती खोलनी पड़ गई है क्योंकि कुछ भी इनके लिए कोई भी इंतजामात नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई नंदीशाला है या कोई सरकारी गौशाला है जो सुचारू रूप से चल रही हो, जहां आपको पता हो कि आप गाय छोड़ सकते हैं और वो सिर्फ आप मरने के लिए नहीं छोड़ रहे। ये सुंदर है, सुंदर हमारा ब्लाइंड बुल है। ये जो पीछे वाला एरिया है, एक बार उसमें पूरी चेन लिंक लग जाएगी, उसमें एक जगह कांटे वाली तार है, तब इसको हम बाहर छोड़ सकते हैं। और ये जो हमारा आउटसाइड रेजिडेंट शेड है, इसमें हमने ये अब एक नई खुरली भी बना दी है इनके बाहर खाने के लिए। खैर, आ, डीजल से मैं आपको मिलवाता हूँ। डीजल ने आज रिलीज़ होना है। डीजल की पूंछ हील हो गई, आपको याद होगा डीजल की पूंछ किसी ने काट दी थी और मैं इसको पकड़ पकड़ूंगा तो ये तो <laughs> मैं क्लोज चलते हैं विदाउट पकड़े। हाँ, ये जो है पूंछ पूरी तरह हील हो गई है। और ये रहा रोहित, जिसका नाम पहले बम्पी था। हे रोहित, हे रोहित का भी वूंड काफ़ी अच्छे से हील हो रहा है। बाय द वे, हमारे को हरप्रीत जी ने एक होम्योपैथिक टिंचर वो बनाते हैं, बनाते हैं इंसानों के लिए। उन्होंने कहा है वो जानवरों के लिए भी काफ़ी इफेक्टिव है। वो उन्होंने हमें गिफ्ट भेजा है ऑल द वे दिल्ली से, और देखते हैं कि उससे हीलिंग क्या फास्ट होती है। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट वो बना के सेवा भाव से लोगों को भेजते हैं। तो thank you Harpreet ji. Okay, आज का अपडेट इतना ही था। और अगर मैं एक आध दो चीज़ें मिस कर रहा हूँ तो हम अपने टेलीग्राम पे पोस्ट करेंगे। आप हमें टेलीग्राम पे peepal farm की सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम एक ऐसी ऐप है, एक तो ये ओपन सोर्स है, किसी बड़ी कंपनी की ऐप नहीं है। कम से कम हम आपसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि Facebook, Instagram, यूट्यूब की तरह हम उनके एल्गोरिथम के मोहताज हैं। अगर आप हमें सब्सक्राइब करते हैं वहाँ पे तो हम डायरेक्ट आपसे बातचीत करते रह सकते हैं। Thank you.